Welcome to mastermind of GK. स्वागत है दोस्तों आप लोग का Mastermind Of Gk में। आज इस वीडियो में SSC GD के लिए टॉप 50 जीके जीएस देखेंगे जो बिल्कुल सिलेबस के अनुसार है। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा। SSC GD में सामान्य जानकारी से टोटल 25 प्रश्न पूछे जाते हैं और ये सभी प्रश्न है जो फ्रेंड्स बिल्कुल सिलेबस के अनुसार है। तो पूरा प्रैक्टिस सेट आप लोग जरूर देखिएगा। चैनल पर पहली बार जो स्टूडेंट विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा, तभी आपको महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन समय से मिलता रहेगा। और फ्रेंड्स SSC GD का ज़्यादा प्रैक्टिस सेट पढ़ने के लिए, हिंदी का प्रैक्टिस सेट, जीके जीएस का प्रैक्टिस सेट पढ़ने के लिए हमारे वेबसाइट पे आप लोग विजिट कर सकते हैं। गूगल में जाइएगा फ्रेंड्स, जीके मास्टरमाइंड लिखना है, ठीक है। गूगल में आप जीके मास्टरमाइंड लिखिएगा तो वहाँ पर आपका मेरा वेबसाइट आ जाएगा, जहाँ पर बहुत सारा प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है। तो चलिए 50 महत्वपूर्ण जीके जीएस देख लेते हैं, आप लोग गेस करते चलिएगा। पहला सवाल आपका है फ्रेंड्स, मदर टेरेसा की जयंती मनाने के लिए उन पर टिकट निम्नलिखित में से किस देश ने प्रकाशित किया है? पहला नंबर सवाल, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर आपका बी, अमेरिका ने किया है, ठीक है। मदर टेरेसा की जयंती मनाने के लिए उन पर टिकट निम्नलिखित में से किस देश ने प्रकाशित किया? तो अमेरिका ने किया है। सवाल नंबर दो को देखें, दो नंबर सवाल है, इंटरनेट टेक्नोलॉजी में प्रयुक्त शब्द यूआरएल, नाम सुनेंगे फ्रेंड्स, यूआरएल का क्या अभिप्राय है एंड इसका फुल फॉर्म पूछा जा रहा है। तो इसका होता है friends uniform resource locator, uniform resource locator, option number D इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीन नंबर सवाल को देखें, निम्नलिखित में से क्या स्वतः पोषित है? स्वतः पोषित इसमें से कौन है? <clears throat> तो तीन नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर वो गेस कीजिए, ऑप्शन नंबर बी, शैवाल है जो इसमें आपका स्वतः पोषित है। <clears throat> Sorry, तीन नंबर सवाल का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, ठीक है। सवाल नंबर चार को देखें, चार नंबर सवाल आपका है, किस दिल्ली सुल्तान ने कठोर नीति अपनाई? यानी कठोर नीति किसने अपनाई थी? तो आपका, आप लोग को पता होगा फ्रेंड्स, गेस कीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा? बलबन ना, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बलबन ने है जो लौह और रक्त की नीति, नीति भी अपनाई थी और बहुत ही कठोर नीति अपनाई थी, आपके बलकन, बलबन के द्वारा ही अपनाया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, चार का ए। पाँच नंबर सवाल को देखें, जिला कलेक्टर का पद कब बनाया गया? इसका एक भी क्वेश्चन को स्किप नहीं करना फ्रेंड्स, सभी एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। और ये सभी प्रश्न आपको मेरी वेबसाइट पर भी मैं डाल देता हूँ फ्रेंड्स, ताकि आपको फ्यूचर में बाद में उसको रिवीजन कर सके, ठीक है। तो ये सब प्रश्न भी आपको शाम तक वेबसाइट पर भी प्रोवाइड करा दिया जाएगा। पाँच नंबर सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा? जिला कलेक्टर का पद कब बनाया गया? तो पाँच का correct answer option number C होगा, सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में बनाया गया था। छः नंबर सवाल को देखें, छः नंबर सवाल है आपका, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है?
डब्ल्यू टी ओ, ठीक है फ्रेंड्स, <clears throat> डब्ल्यू टी ओ अर्थात आपका विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो छः नंबर सवाल का हो जाएगा आपका स्विट्जरलैंड जिनेवा में पड़ता है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। सात नंबर सवाल को देखें, सबसे छोटा महासागर कौन है? गेस करते चलिएगा। सबसे छोटा महासागर है जो आर्कटिक महासागर है, option number B correct answer हो जाएगा। ठीक है, चलिए सवाल नंबर आठ को देखें, निम्नलिखित में से क्या अविम राशि है? ठीक है, अविम राशि इकोनॉमिक्स का एक क्वेश्चन है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स प्रभेद। ठीक है, प्रभेद है जो अविम राशि के अंतर्गत आता है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर नौ को देखें, तेलुगु कृति अमुक्त मलवेडा का लेखक कौन था? अमुक्त मलवेडा का लेखक कौन था? तो कृष्ण देवराय इसका करेक्ट आंसर होगा, option number D correct answer होगा। याद रखिएगा अमुक्त मलवेडा के लेखक कौन है? तो कृष्ण देवराय। दस नंबर सवाल को देखें, नकदी रिजर्व अनुपात किसका उपकरण है? नकदी नकदी रिजर्व अनुपात किसका उपकरण है? तो दस का करेक्ट आंसर हो जाएगा मौद्रिक नीति का, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्यारह नंबर सवाल को देखें, बीसीजी टीके में सी शब्द से क्या अभिप्राय है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, गेस कीजिए फ्रेंड्स। बीसीजी टीका जो आपका क्षय रोग जिसे टीबी कहते हैं उसको बचाने के लिए दिया जाता है। नवजात शिशु जब जन्म लेता है फ्रेंड्स तो तुरंत उसको चौबीस घंटा के भीतर ये टीका लगाया जाता है। बीसीजी टीका टीबी के लिए दिया जाता है। तो इसमें जो बी सी सी का क्या अभिप्राय है? तो सी का होता है कैलमेट, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। ग्यारह का ए हो जाएगा। बारह नंबर सवाल को देखें, शेर शाह की महानता किसमें निहित है? तो शेर शाह की महानता किसमें है, गेस कीजिए बारह का। तो शेर शाह प्रशासनिक सुधार से ज़्यादा फेमस हुए थे, इसमें इनकी महानता है, इसी वजह से ज़्यादा इनको जाना जाता है। तो बारह का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, प्रशासनिक सुधार। ठीक है, तेरह नंबर सवाल को देखें, वातावरण में मौजूद सल्फर के ऑक्साइड बारिश से धुल जाते हैं और क्या बनाते हैं? हमारे वातावरण में जो सल्फर के ऑक्साइड है बारिश से धुलने के बाद में क्या बनाते हैं? तेरह का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स औद्योगिक धूम निर्माण करते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर चौदह को देखें, गुरु जल का रासायनिक संगठन क्या होता है? यानी रासायनिक सूत्र इस तरह से पूछा जा रहा है गुरु जल। गुरु जल को ही हम लोग क्या कहते हैं फ्रेंड्स? आपका भारी जल भी कहते हैं, यानी कि deuterium oxide D two O, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? गुरुजल या भारी जल भी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा चौदह का। पंद्रह नंबर सवाल को देखें, पंद्रह नंबर सवाल है, कृषि से भारतीय औद्योगिक विकास को बढ़ावा किस प्रकार मिलता है?
पंद्रह नंबर सवाल, कृषि से भारतीय औद्योगिक विकास को बढ़ावा किस प्रकार मिलता है? पंद्रह का तो कच्चे माल की आपूर्ति करके, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बिल्कुल सही बात है फ्रेंड्स, जो कृषि से जो भारतीय औद्योगिक विकास यानी जो उद्योग धंधा उसका विकास में किस तरह से सपोर्ट होता है, तो जो कच्चे रॉ मटेरियल होता है वो कृषि से ही प्राप्त होता है, ठीक है। जैसे आपका जूट हो गया फ्रेंड्स, कपास हो गया, ये सब क्या है, गन्ने हो गया, ये सबसे चीनी बनता है, तो रॉ मटेरियल कृषि से ही प्राप्त होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा पंद्रह का। सोलह नंबर सोलह नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स, सोलह नंबर सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सी योजना वित्तीय समावेशन के लिए, ठीक है, केंद्र सरकार के कदमों में से नहीं है। तो वित्तीय समावेशन के लिए केंद्र सरकार के कदमों में से कौन सा योजना नहीं है? करेक्ट आंसर डी होगा प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना, ठीक है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना है जो नहीं है। सत्रह नंबर सवाल को देखें, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुभाग को भारतीय संविधान की अंतरात्मा के रूप में भी जाना जाता है? तो सत्रह का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर सी, मौलिक अधिकार को, ठीक है। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुभाग को भारतीय संविधान की अंतरात्मा के रूप में जाना जाता है? तो मौलिक अधिकार इसका करेक्ट आंसर होगा। अठारह नंबर सवाल देखें, संविधान सभा की मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? अठारह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका Bhimrao Ambedkar, option number C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उन्नीस नंबर सवाल देखें, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सस्योत्सव है? तो इसका उन्नीस का करेक्ट आंसर होगा ओनम, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सस्य उत्सव है? तो यह का ओनम है जो सस्योत्सव है, ठीक है। सवाल नंबर बीस को देखें, हाइपरमेट्रोपिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ठीक है फ्रेंड्स, एक हाइपरमेट्रोपिया हुआ फ्रेंड्स, एक होता है मायोपिया होता है, ठीक है। तो मायोपिया में मतलब होता है निकट दृष्टि दोष, याद रखिएगा। मायोपिया को क्या कहते हैं? निकट दृष्टि दोष कहते हैं। और हाइपरमेट्रोपिया को क्या कहते हैं? आपका दूरदृष्टि दोष कहते हैं। तो यहाँ पर आपका दूरदृष्टि दोष के बारे में आपको पूछा जा रहा है, हाइपरमेट्रोपिया के बारे में। तो बीस का जो कह रहा है कौन सा कथन गलत है इसके बारे में, तो देखिए पहला ऑप्शन है जिसके बारे में गलत है, ठीक है, कि नेत्र गोलक जो आई बॉल में वृद्धि दोष के कारण में से एक है, ये गलत है इसके बारे में। बाकी ये सब सही है कि हाइपरमेट्रोपिया के बारे में कि प्रभावित व्यक्ति आसपास की वस्तुओं को ठीक से नहीं देख सकता है, बिल्कुल सही। यह इसलिए भी उत्पन्न हो सकती है क्योंकि आँखों की लेंस फोकल लंबाई बहुत लंबी होती है, इसे दूरदृष्टि दोष भी कहा जाता है, ठीक है। तो अभी मैंने बताया कि हाइपरमेट्रोपिया को दूरदृष्टि दोष कहा जाता है, ठीक है। तो इसका जो पहला कथन है जो गलत है, बाकी ये तीनों कथन है जो इसका सही है दूरदृष्टि दोष के बारे में।
पूछा जाता है कभी कभी फ्रेंड्स डायरेक्ट में इस तरह से आपका दे देगा हाइपरमेट्रोपिया को दूर करने के लिए कौन सा लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो सबसे पहले तो याद रखिएगा हाइपरमेट्रोपिया को दूरदृष्टि दोष कहते हैं। दूरदृष्टि दोष के दूर करने के लिए कौन सा लेंस लगता है, तो आपका उत्तल लेंस की आवश्यकता पड़ती है और निकट के लिए अवतल। इक्कीस नंबर सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन असम से संबंधित लोक नृत्य शैली नहीं है? चलिए असम से करा है तो देखिए बिहू तो असम में है, बगुरुम्बा भी है, मंदजास ये आपका असम में नहीं पड़ता, सत्रिय नृत्य भी है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाईस नंबर सवाल को देखें, किसी भी खाद्य श्रृंखला में शीर्ष स्तर पर कौन कब्जा कर लेता है? शीर्ष स्तर पर कब्जा कौन करेगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मनुष्य, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तेईस नंबर सवाल को देखिए, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी जिसको क्या कहता है, माका भी कह सकते हैं, एम ए के, ठीक है, माका को केंद्र सरकार द्वारा निम्न में से किसको दिया जाता है? चलिए बहुत अच्छा सवाल है। तेईस का करेक्ट आंसर तो ये दिया जाता है किसको, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अंतर विश्वविद्यालय टूर्नामेंट में समग्र रूप में शीर्ष प्रदर्शन करने वाले विश्वविद्यालय को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी केंद्र सरकार द्वारा दिया जाता है, ठीक है। अंतर विश्वविद्यालयीय टूर्नामेंट में समग्र रूप से शीर्ष प्रदर्शन करने वाले को। चौबीस नंबर सवाल को देखें, चौबीस नंबर सवाल आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैर आवश्यक जीवन प्रक्रिया है? चौबीस का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स, तो गैर आवश्यक जीवन प्रक्रिया ना, तो उत्सर्जन तो हम लोग का होता है शरीर में फ्रेंड्स, गैर आवश्यक है, पोषण भी आवश्यक, प्रजनन यानी संचारण, ये संचारण है जो आपका गैर आवश्यक जीवन प्रक्रिया, इसलिए ऑप्शन नंबर चौबीस का बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए बहुत ही इसी टाइप का सवाल आजकल पूछा जाता है फ्रेंड्स SSC GD में। चौबीस का correct answer option number B हो जाएगा। पच्चीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य में जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? तो पच्चीस का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका अपना बिहार स्टेट में सबसे ज़्यादा जनसंख्या का घनत्व है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा पच्चीस का। छब्बीस नंबर सवाल को देखिए, भारतीय संविधान में अवशिष्ट मामलों पर कानून बनाने का अधिकार किसे सौंपा गया है? अच्छा सवाल है छब्बीस का। तो देखिए अवशिष्ट मामलों पर जो कानून बनाता है केंद्र सरकार बनाता है, इसका भी correct answer option number A हो जाएगा, ठीक है। सत्ताईस नंबर सवाल देखें, 2018 के अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित रोहन बोपन्ना किस खेल में उपलब्धियों के लिए जाने जाते हैं? यानी जो रोहन बोपन्ना किस खेल से संबंधित हैं, यही पूछा जा रहा है। ये टेनिस के खिलाड़ी हैं, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
सत्ताईस। अट्ठाईस नंबर, पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अन्नामुड्डी हो जाएगी फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा अट्ठाईस का, पश्चिमी घाट का ना, तो ऑप्शन नंबर सी। सवाल नंबर उनतीस को देखें, भारत सरकार के निम्नलिखित में से कौन सा विभाग भुगतान बैंक का संचालन करता है? चलिए, भुगतान बैंक का संचालन कौन करता है, कौन सा विभाग? तो डाक विभाग करेगा, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बहुत अच्छा सवाल। भारत सरकार के निम्नलिखित में से कौन सा विभाग भुगतान बैंक का संचालन करता है? तो डाक विभाग करेक्ट आंसर होगा। तीस नंबर सवाल, सुल्ताना रजिया के पिता कौन थे? यानी रजिया सुल्तान ये किसकी पुत्री थी? इल्तुतमिश की, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, इल्तुतमिश की बेटी थी। इकतीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन विश्व विकास रिपोर्ट प्रकाशित करता है? निम्नलिखित में से कौन सा संगठन है जो विश्व विकास रिपोर्ट को प्रकाशित करता है? इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर विश्व बैंक हो जाएगा। ठीक है, बत्तीस नंबर सवाल को देखें, निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रसिद्ध शिवसुंदरम जलप्रपात बनाती है? कावेरी नदी इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा। कौन सी नदी प्रसिद्ध शिवसुंदरम जलप्रपात बनाती है? तो कावेरी नदी करेक्ट आंसर होगा। तैंतीस नंबर सवाल देखें, निम्नलिखित में से कौन सा एक नवपाषाण सांस्कृतिक स्थल नहीं है? नवपाषाण, तैंतीस का correct answer option number A होगा। कुंतासी है जो आपका नवपाषाण सांस्कृतिक स्थल नहीं है, बाकी ब्रुजहोम, कोल्डिहवा और मेहरगढ़ ये सभी है, जबकि ए नहीं है। Option number A Kuntasi, option number A तैंतीस का करेक्ट होगा। चौंतीस नंबर सवाल देखें, पत्ते यहाँ होगा, पत्ते का वह भाग जो इसे तने से जोड़ता है वह कहलाता है। देखिए क्वेश्चन एस एस सी में पहले भी पूछा जा चुका है। चौंतीस का करेक्ट आंसर डंटल होगा। ठीक है, डंटल जोड़ता है ना, पत्ते का वह भाग जो इसे तने से जोड़ता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? इस तरह का डंटल होता है फ्रेंड्स, वही पत्ते को आपका जोड़ता है। ठीक है, पत्ते को वही जोड़ता है, इसे हम लोग क्या कहते हैं? डंटल कहते हैं। चलिए चौंतीस के हो गया करेक्ट आंसर ये। पैंतीस नंबर सवाल को देखें, गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? गुरुत्वाकर्षण के कारण सभी पढ़ देता हूँ फ्रेंड्स, आप लोग गेस करिएगा। न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण बल पर अपने शोध में केपलर के सिद्धांतों पर भरोसा किया, ये तो लग रहा है सही है फ्रेंड्स। ठीक है, पैंतीस का। फिर है यह एक दूसरे के प्रति ब्रह्मांड के प्रत्येक वस्तु के आकर्षण के लिए जिम्मेदार बल है, बिल्कुल सही है। यह वस्तुओं के द्रव्यमान के उत्पाद के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ये गलत है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और डी सही है फ्रेंड्स, यह वस्तुओं के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। जी हाँ, बिल्कुल ये सही है, ना कि आपका यह वस्तुओं के द्रव्यमान के उत्पाद के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यह होता है जो वस्तुओं के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये कथन आपका सही नहीं है। ऑप्शन नंबर सी पैंतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। छत्तीस नंबर सवाल को देखें, बिकमिंग शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? छत्तीस नंबर सवाल, बिकमिंग, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, Michelle Obama के द्वारा ये बुक लिखा गया है, बिकमिंग पुस्तक, ठीक है, मिशेल ओबामा, मिशेल ओबामा के द्वारा लिखा गया है। सैंतीस नंबर सवाल को देखिए, भारत में स्वदेशी आंदोलन के दौरान स्वराज ध्वज किसने डिजाइन किया था? देखिए ध्यान से क्वेश्चन को देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन क्या कर रहा है, भारत में स्वदेशी आंदोलन के दौरान, ठीक है, याद रखिएगा जो स्वदेशी आंदोलन चलाया गया था उस समय, तो स्वदेशी आंदोलन के दौरान स्वराज ध्वज किसने डिजाइन किया था? तो अबिंद्रनाथ टैगोर ने किया था, न कि रविन्द्रनाथ, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा, सैंतीस का बी। अड़तीस नंबर सवाल को देखें, भारतीय व्यापारी और समाज सेवी अजीम प्रेमजी को हाल ही में Chevalier de la Legion d'Honneur से सम्मानित किया गया था, यह किस देश का उच्चतम नागरिक सम्मान है? यानी Chevalier de la Legion d'Honneur किस देश का है सम्मान, उच्चतम नागरिक सम्मान है, जो किसे दिया गया फ्रेंड्स? तो भारतीय व्यापारी और समाज सेवी अज, अजीम प्रेमजी को हाल ही में दिया गया है। अड़तीस का करेक्ट आंसर सी होगा, ये फ्रांस का है, ठीक है, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये फ्रांस का है जो आपका उच्चतम नागरिक सम्मान है, जिसे हाल ही में भारतीय व्यापारी और समाज सेवी अजीम प्रेमजी को दिया गया है। उनचालीस नंबर सवाल को देखें, निम्नलिखित में से कौन विश्व विरासत स्थल नहीं है? उनचालीस का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर सी, आदमगढ़ शैलाश्रय है जो आपका विरासत स्थल की सूची में नहीं है, बाकी आगरा किला है, अजंता की गुफा भी है और भीमबेटका शैलाश्रय भी जो आपका है, भीमबेटका जो आपका एमपी में पड़ता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, आदमगढ़ शैलाश्रय है जो आपका विश्व विरासत स्थल के अंतर्गत नहीं है। चालीस नंबर सवाल को देखें, रामनाथ गोयनका, ठीक है, रामनाथ गोयनका पुरस्कार किस क्षेत्र में योगदान के लिए प्रदान किए जाते हैं? तो ये आपका पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है, याद रखिएगा रामनाथ गोयनका पुरस्कार पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। चालीस का ए होगा। इकतालीस नंबर सवाल देखिए, अर्थशास्त्र मानव निर्मित उत्पादन उपकरण को किस रूप से वर्गीकृत करता है? देखिए इस टाइप का क्वेश्चन इकोनॉमिक्स का इंपॉर्टेंट है।
अर्थशास्त्र मानव निर्मित उत्पादन उपकरण को किस रूप से वर्गीकृत करता है? इकतालीस का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, पूंजी के रूप में, ठीक है। इकतालीस बयालीस नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि औपनिवेशिक भारत में भारतीय विधवाओं के लिए शारदा सदन स्कूल की स्थापना किसने की थी? औपनिवेशिक भारत में भारतीय विधवाओं के लिए शारदा सदन स्कूल की स्थापना किसने की थी? तो पंडिता रामाबाई ने की थी। बयालीस का correct answer option number A होगा। याद रखिएगा शारदा सदन स्कूल की स्थापना क्यों किया, किसके लिए किया गया था? तो भारतीय विधवाओं के लिए किया गया था। किसके द्वारा? तो पंडिता रामाबाई के द्वारा शारदा सदन स्कूल की स्थापना की गई थी। तैंतालीस नंबर सवाल देखें, सोडियम बाइकार्बोनेट से कार्बन डाइऑक्साइड निकालने में विफल अम्ल कौन सा होता है? तैंतालीस का जो करेक्ट आंसर होगा option number D carbonic acid, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौवालीस नंबर सवाल को देखिए, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? सिंपल है friends, doctor Rajendra Prasad, option number एक करेक्ट आंसर होगा। पैंतालीस नंबर सवाल, संयुक्त राष्ट्र संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? संयुक्त राष्ट्र संगठन का जो मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क में पड़ता है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छियालीस नंबर सवाल देखिए, उस भारत उस प्रथम भारतीय का नाम बताइए जिसे ओलंपिक खेलों में एनाबॉलिक स्टेरॉयड का प्रयोग करने के कारण प्रतिबंधित किया गया। जहाँ तो उस प्रथम भारतीय का नाम बताइए, कौन थे जिनको प्रतिबंधित किया था, क्या लिए थे? एनाबॉलिक स्टेरॉयड का प्रयोग किए थे, तो उनका नाम है टी समाचा चानू, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। टी समाचा चानू को प्रतिबंधित किया गया था। चलिए अगला सवाल सैंतालीस नंबर, पर्यावरण में प्रदूषकों की उपस्थिति को सामान्यतः पीपीएम में व्यक्त किया जाता है। यहाँ पर पीपीएम, देखिए यहाँ पर कलर नहीं हो पाया, यहाँ पर पीपीएम का पूर्ण रूप क्या होगा? ठीक है, पी पी और एम, इसके बारे में पूछा जा रहा है। तो पर्यावरण में प्रदूषकों की उपस्थिति को सामान्यतः पीपीएम में व्यक्त किया जाता है। तो यहाँ पर जो पीपीएम है इसका क्या होता है फुल फॉर्म? तो ये इसका होता है फ्रेंड्स पार्ट्स पर मिलियन, ठीक है, पीपीएम यानी P for parts, P for per और एम फॉर मिलियंस, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अड़तालीस नंबर सवाल को देखें, जब पानी जमता है तो उसका घनत्व क्या होता है? चलिए क्वेश्चन तो बार बार रिपीट होता है फ्रेंड्स। देखिए जब पानी जमेगा फ्रेंड्स तो क्या उसकी क्या है, एक तरह से देखिए मोटा मोटी सोचिए उसका चौड़ाई बढ़ेगा, नहीं आयतन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। पानी जमता है तो क्या होगा, उसका आयतन बढ़ जाता है। जब आयतन बढ़ेगा तो क्या होगा, डेंसिटी घटेगा, यानी जब पानी जमता है तो उसका आयतन घट जाता है, याद रखिएगा। और पानी जमने पर उसका आयतन बढ़ता है और घनत्व घटता है। चलिए सवाल नंबर उनचास को देखें, लोकतंत्र ऐसी सरकार है जिसमें प्रत्येक की हिस्सेदारी होती है। यह कथन, यह किसका मत है? बहुत अच्छा सवाल है फ्रेंड्स, और बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। इस टाइप का सवाल को आप लोग हमेशा याद करके रखें। लोकतंत्र ऐसी सरकार है जिसमें प्रत्येक की हिस्सेदारी होती है, अब्राहम लिंकन के द्वारा कहा गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आज का लास्ट सवाल देखिए कि दादा भाई नौरोजी ने अपने धन का पलायन सिद्धांत का किस पुस्तक में वर्णन किया है? तो हो जाएगा आपका poverty and un British rule in India, option number B. तो ये पचास प्रश्न था फ्रेंड्स आपका जो SSC GD के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण था। इसके साथ साथ देखिए जीके जीएस तो सभी में कॉमन रहता है फ्रेंड्स, इसलिए सभी कोई भी परीक्षा में आपका काम आ सकता है, तो सभी जरूर देखिएगा। और इसका पीडीएफ फ्रेंड्स आपका इसका ये सभी जो भी मैं बताया ये सभी मेरे वेबसाइट पर शाम तक अपलोड कर दूंगा। और मेरे वेबसाइट पर जाके जीके मास्टरमाइंड आप सर्च करिएगा फ्रेंड्स, नहीं तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है, नहीं तो गूगल में जाकर आप डायरेक्ट सर्च करिएगा जीके मास्टरमाइंड, वहाँ पर बहुत सारा प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है, तो वहाँ जाके आप लोग प्रैक्टिस सेट जरूर करिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर जरूर करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।